अपनी कहानी शुरू करती हुई दिल्ली एक ऐसा शहर जो समय के साथ अपनी शौर्य गाथा के नए अध्याय दिरंतर गड़ रहा है इंद्र प्रस्त जो अब दिल्ली है भारतिय इतिहास के पन्नों में एक शांदार यात्रा का प्रतीक है इस शहर में सदियों तक देश के राजनेतिक, सांस्कृतिक और आर्थिक केंडर के रूप में खुद को स्थापित किया है दिल्ली यहां लोग अपनी उम्मीदों के जोले में अपने अनंत सपनों के साथ आते हैं किसी को अपनी जरूरते पूरी करनी है तो किसी को अपनी ख्वाहिशे कोई यहां आश्याना चाहता है तो किसी को अपने भविश को सुरक्षित करना है देश का दिल है दिल्ली और दिल्ली की धड़कन है हम हम है दिल्ली विकास प्राधिकरण हम दिल्ली को एक आत्म निर्भर, विकासित और विश्वस्तरीय शहर के रूप में स्थापित करने के लिए संकल्प बध है इन ही सपनों को साकार करने का जिम्मा उठाया हमने जरूरत मंदों को अफोर्डिबल हाउसिंग का तौफा दिया देश की सबसे बड़ी ग्रीन सिटी बनाई जहां बच्चों और भुजर्गों के लिए पार्क, खिलाडियों के लिए विश्वस्तरीय स्पोर्स कॉंप्लेक्सेस, साथ ही यातायात को सुगम बनाने के लिए फ्लायोवर्स, अन्य आवशकताओं के लिए कमर्शियों सेंट के रूप में एक बीश बोया गया था, जिससे सीश्टे हुए एक बड़े पेड में बदला गया, आज हम उसे दिल्ली विकास प्राधिकरण, डीडिये के नाम से जानते हैं, उसी पेड से कई स्वरणिम टहनिया निकली, जिसका मुख्य तना रहा विकास, और साथ ही साथ दिल्ली की बहतर आधारभूच सनरजना, ओद्योगिक विकास, आवासिय योजनाए, उपनगरों का निर्मान और यमुना का सनरक्षन Master Plan एक ऐसी महायोजना जो दिल्ली की तमाम जरूरतों के मद्दे नजर समय के अनुरूप बनाई जाती है सबसे पहला Master Plan 1962 में बना, फिर 2001, 2021, साथ ही कई अन्य राज्जों के लिए भी हमारा Master Plan एक पथ प्रदर्शक के रूप में काम कर रहा है और अब 2021 के लिए Master Plan का ड्राफ्ट तैयार हो चुका है हमने Asiard Games और Commonwealth Games के लिए Sports Infrastructure प्रदान करके पूरे विश्व में एक अलग पहचान बनाई है हमने Asiard Sports Village और CWG Village का निर्मान करने के साथ साथ विश्वस्तरिय सुविधाये भी उपलब्ध करवाई है इसके अलावा हमने दिली में, कुतुम और भलस्वा में गोल्फ कोर्स का निर्मान किया है जल्द ही द्वारका में अंतर राष्ट्रिय गोल्फ कोर्स का निर्मान भी पूरा हो जाएगा Shooting range, swimming pools, multi gym facilities भी उपलब्ध करवाई है हर जरूरत मन को आवास, उपनगरों का विकास यही मुख्य लक्ष रहा है हमारा अब तक कई housing schemes का लोकारपन किया जा जुका है जिनमें जनता housing, LIG, MIG, SFS के साथ-साथ द्वारका में luxury housing project भी शुरू कर दिया है इसके अलावा हमने जुगी जोपडी में रहने वालों के लिए EWS आवासों का आवंटन भी किया है दिल्ली के विकास को नए बंक देते हुए हमने पिछले छे दशकों में तीन नए उपनगरों का निर्मान किया है द्वारका, रोहिनी और नरेला जहां हर तरह की सुविधाओं के साथ साथ हरियाली और सुगमता तता सुरक्षा का भी पूरा ध्यान रखा गया है हमारे अथक प्रयासों का ही परणाम है कि आज दिल्ली एशिया की सबसे ग्रीन राजधानी के रूप में जानी जाती है इसके साथ साथ यमुना अरावली जैसे बायो डाइवर्सिटी पार्क्स का भी निर्मान किया गया है यमुना दिल्ली की सूत्रधारा है हमने इसके रीजूविनेशन और सुच्छता के लिए अने को प्रयास किये है यमुना के किनारे जलाशे और तालाब बनाकर जल संद्रक्षन को सुनिश्चित किया जा रहा है यमुना की गरिमा और सुन्दरता बनाई रखने के लिए भी निरंतर प्रयास जारी है हमने दिल्ली को आधनिक और विकसित बनाने के लिए महत्वपूर्ण कारी किये हैं। सुगम यातायात और प्रदुशन मुक्त दिल्ली के लिए हमने दिल्ली मेट्रो और UER2 को आवशक जमीन आवंटन की और आर्थिक सहयोग भी दिया है। साथी साथ Diplomatic Enclave, India International Convention Center यशोभूमी से लेकर विबिन संगठनों को विश्वस्तरिय सुविधाओं के निर्मान के लिए भी भरपूर समर्चन और सहयोग किया है। जिसे दिल्ली का नाम विश्व की बहतरीन राजधानियों में शुमार हो सके। हम अपने शहर को हरित और स्वस्त बना रहे हैं। इस तरह से नई पीडियों के लिए एक स्वस्त भविश तयार कर रहे है। दिल्ली को एक वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने के लिए संकल्प बद्ध है हम। हर समय उपलब्ध है हम। प्रयासरत है, कारिरत है। माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी के विज़न के अनुरूप दिल्ली विकास प्राधिकरण, निरंतर विकास के नए परचम लहरा कर देश का मान बढ़ा रहा है। दिल्ली को विश्व पढ़ल पर एक सुनहरी पहचान देने के लिए एक सुसज़ित, सांस्कृतिक, सभी को सम्मान और समान उसर देने वाली सुरक्षित दिल्ली बना रहे है हम। 66 सालों से लगातार गर्व से नई सोच, नई जोश के साथ इस सफर को जारी रखा है हमने। दिल्ली का हर दिन बदलता रहेगा नई उर्जा के साथ, नए संकल्पों के साथ हम दिल्ली की धड़कन बने रहेंगे। देश का दिल है दिल्ली और दिल्ली की धड़कन है दिल्ली विकास पुराधिकरण।